So hi guys, welcome to our channel mathematics solution of higher mathematics. तो इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 9.8 के क्वेश्चन नंबर वन और टू को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन में थ्री है क्वेश्चन है, ठीक है, और टू का जो क्वेश्चन है वो आपको दिख ही रहा है कि ये जो सीरीज आपको दिख रहा है इसको क्या Convergence एब्सोल्युटली प्रूफ करना है। तो यहाँ बात हो रही है Convergence एब्सोल्युटली की, मतलब एब्सोल्यूट Convergence और Conditional Convergence की बात होगी इस वीडियो में, वो भी अच्छे तरीक़ा से, ठीक है। होता क्या है एब्सोल्यूट Convergence और Conditional Convergence, वो हम लोग देखेंगे सबसे पहले। उसके बाद एक एग्जांपल समझेंगे कि एब्सोल्यूट Convergence और Conditional Convergence में डिफरेंस क्या है, ठीक। फिर उसके बाद क्वेश्चंस पे आएंगे, क्वेश्चन से और आपको क्लैरिटी बढ़ेगी। तो वीडियो के साथ बने रहें और चैप्टर्स भी आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं ताकि जिनको इनका इसका कंसेप्ट आता है वो डायरेक्टली जंप करके क्वेश्चन पर वहाँ पर आप लोग जा सकते हो। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चैप्टर्स पर भी आप लोग जंप करके जा सकते हो, ठीक। अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप लोग टेलीग्राम पर हम लोग हमें मैसेज कर सकते हो, Telegram group का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, और कमेंट भी कर सकते हो कोई दिक्कत है तो। और पी वाई क्यू सॉल्व करना है किसी का भी तो आप लोग प्लीज़ हमें भेज सकते हो, और हो सकता है वो दस पंद्रह दिनों के अंदर आपको सॉल्व होकर हमारे चैनल पर अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी थोड़ा सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको लगे कि शेयर करने लायक इन्फॉर्मेशन है तो आप लोग शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करिए चैनल को, चैनल पर नए हैं, और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि नोटिफिकेशन वीडियो की मिलती रहे। तो चलो बढ़ते हैं थियोरेटिकल पार्ट पर, ठीक। सबसे पहले बात आती है absolute Convergence versus Conditional Convergence, ठीक है। तो डेफिनेशन तो हम लोग पढ़ ही लेंगे, दोनों का डेफिनेशन क्या है, लेकिन डेफिनेशन से पहले हम लोग कुछ चीज़ें समझ लेते हैं, क्योंकि अगर एग्जाम्पल्स, Mathematics एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ एग्जाम्पल्स की वैल्यू ज़्यादा है डेफिनेशन से, ठीक है। तो बिना कुछ ज़्यादा बात को बढ़ाए हुए मैं समझाता हूँ, एक क्वेश्चन लेता हूँ सिंपल, और आपसे एक क्वेश्चन करता हूँ, और आप लोग प्लीज़ अपना जवाब प्रीमियर में देते रहिए ताकि मुझे भी लगे कि आप लोग सीरियसली देख रहे हैं ये वीडियो, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन है आपके पास एक सीरीज है एस एन इक्वल टू, मान लो एक सीरीज एस एन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम लोग, तो उसका एक series S N equal to one plus one by two plus one by three plus one by four up to infinity, that is clear. और यहाँ एस एन क्या है, one minus one by two plus one by three minus one by four up to infinity, ठीक है। ये दोनों सीरीज में कौन कन्वर्ज होगा, ठीक है, एक मिनट रुक जाओ आप लोग, मैंने लिंक कर दिया इन दोनों को, लिंक नहीं करना चाहिए था, ठीक है। ये सीरीज वन है, ये सीरीज टू है। अब ये दोनों सीरीज में कौन कौन सा सीरीज कन्वर्ज होगा, कौन सा सीरीज डाइवर्ज होगा, प्लीज़ आप लोग प्रीमियर में मुझे बताइए, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स नहीं, प्रीमियर में बताइए और कमेंट बॉक्स में बताइए प्लीज़। जो बाद में भी देखेंगे वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। ये दोनों सीरीज में से कौन सीरीज कन्वर्ज करेगा, ठीक।
सबका जवाब होगा मुझे लगता है क्या ये वाला। और जिन जो पढ़े हुए हैं उनको तो पता ही होगा ये वाला, और जो भी ये भी पढ़े हुए हैं तो ये वाला बताएं कि क्या क्या होगा, ये क्या होगा, डाइवर्ज कर जाएगा। वो क्यों वाला, पहला वाला डाइवर्ज कर रहा है, दूसरा वाला कन्वर्ज कर रहा है। ये हम लोग अल्टरनेटिंग सीरीज से प्रूव किए थे हम लोग, ठीक है। अगर आप लोग को पता नहीं है तो nine point seven question number one में जाइए, वहाँ समझ जाइए कैसे ये प्रूव हुआ था। सिमिलरली यहाँ बात क्या हो रही है, यहाँ पर ये वाला सीरीज डाइवर्ज क्यों करेगा, वो बातें हम लोग को समझनी है, ठीक है। कि हम लोगों ने कंपैरिजन टेस्ट और रेशियो टेस्ट पढ़ा है, ठीक है, कंपैरिजन टेस्ट पढ़ा है तो वन बाई और पी सीरीज टेस्ट पढ़ा है, ठीक है। सबसे पहली बात पी सीरीज टेस्ट पढ़ा है, पी सीरीज टेस्ट, ठीक है। इसमें क्या होता था, one by n to the power p था, जहाँ पी का वैल्यू अगर greater than equal to one होता था ये सीरीज क्या करता था, कन्वर्ज कर जाता था। अगर p less than equal to, sorry greater than equal to नहीं, ग्रेटर देन अगर वन होता था तब, ग्रेटर देन इक्वल टू नहीं। अगर पी का वैल्यू आपको लेस देन वन है, इक्वल टू वन, तो ये क्या करता है, डाइवर्ज कर जाता था। तो इसी का यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, उस चीज़ को बोल सकते हैं कि one by n to the power, जैसे one plus one by two जो दिया हुआ है आपको वन बाई थ्री, अगर उसका नेट टर्म लिखिएगा तो आप लोग क्या हो जाएगा वन बाई एन, और limit n tends to infinity अगर बैठाते हैं, सॉरी अगर पी सीरीज टेस्ट से आप क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं, तो उसमें क्या मिलेगा आपको, क्या मिलेगा, एन का वैल्यू, एन पी का वैल्यू वन मिलेगा, पी का वैल्यू वन में क्या करता है वो डाइवर्ज करता है। सबसे पहला पार्ट ये हुआ। अब दूसरा वाला पार्ट कैसे कन्वर्ज हुआ वो भी समझा दिया जाए थोड़ा सा। दूसरा वाला पार्ट कन्वर्ज होने के लिए कंडीशन आपको दिया हुआ है, पिछली वीडियो में बहुत ही डिटेल में समझाया हुआ है, ठीक है। आप लोग अच्छे से जाके देख सकते हो या यूट्यूब पर सर्च भी कर सकते हो, आसानी से मिल जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या देखना है, minus one to the power n by n ये दिया हुआ है, ठीक। तो हम लोग को कंडीशन क्या था लेबनिज टेस्ट में कि n tends to infinity f n अगर जीरो के बराबर होता है तो ये क्या हो जाएगा, कन्वर्ज हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, वन बाई एन हो जाएगा एफ एन का वैल्यू, और एन का वैल्यू अगर हम लोग इन्फिनिटी बैठाते हैं तो क्या होता है, जीरो के बराबर, तो मतलब इससे क्या होता है, सीरीज कन्वर्ज हो जाता है। क्लियर है बात? कोई एग्जाम्पल देखो तो समझ में आ रहा हो कि ये क्या है, एक कन्वर्ज हो रहा है, एक डाइवर्ज हो रहा है। तो सर आपने एग्जाम्पल क्यों लिया, यही समझाने के लिए ये कन्वर्ज या डाइवर्ज हो रहा है? नहीं। अगर आप लोग एग्जाम्पल ये देख रहे हो वन और टू को, ठीक है, ध्यान से देख रहे हो तो आप लोग कुछ सिमिलैरिटी या कुछ डिसिमिलैरिटी मिल रही होगी, ठीक है। <clears throat> सॉरी, आप लोग को ये पता चल रहा होगा कि देखो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये सब पार्ट क्या सेम है, बीच में सिर्फ माइनस अलग है, ठीक है। तो मतलब क्या किया गया है, सबका क्या कर दिया गया है, मॉड ले लिया गया है। क्लियर है बात? सबका क्या कर दिया गया है, मॉड ले लिया गया है। जैसे you one था, you to था, सबका मॉड ले लिया गया है और सबको जोड़ दिया गया है।
बातें समझ में नहीं आ रही होंगी। देखो अगर हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग इस सीरीज का one by two, one plus one by two plus one by three plus one by four, one minus one by two plus one by three minus one by four, अगर इस पार्ट का हम लोग मॉड लेते हैं, जैसे mod of u one plus mod of u two plus mod of u three mod of जब तो यू एन, अगर इसका लेते हैं तो ये वाला पार्ट हमें ये जनरेट करके दे देगा। देगा कि नहीं देगा मुझे बताओ, क्योंकि you one you to तो क्या है, ये वन बाई टू है, ये वन बाई थ्री ये ही है, जैसा कि हम लोगों ने 9.7 में पढ़ा हुआ है। तो क्लियर है बातें। तो मतलब इससे हम लोग ये ला सकते हैं कब, जब हम लोग मॉड में दोनों ऐड कर लेंगे तब, मॉड में जब एडिशन लगाएंगे तब। तो इसी से हमारा जनरेशन होता है किसका, कन्वर्जेंस, Conditional Convergence और एब्सोल्यूट Convergence का। तो सर इससे क्या हो गया, मॉड लगा दिया मैंने, तो इससे क्या फ़र्क पड़ा? फ़र्क ये पड़ा कि जो सीरीज अब पहले कन्वर्ज होने वाला था, जैसे देखो यहाँ पर one plus one by two, देखो बार बार एग्जाम्पल मैं लिख रहा हूँ, तो मान लो इसमें क्या थोड़ा दम होगा ये इस कॉन्सेप्ट में, तो प्लीज़ थोड़ा दिमाग लगाना है इसमें तो अपने, कि इसको अच्छे से सीख सको और अप्लाई कर सको। तो मान लो ये दोनों सीरीज में मैंने कितना दिमाग क्यों लगाया, एब्सोल्यूट Convergence इससे क्या हो जाएगा मॉड लगा के, सर क्या फ़ायदा। देखो अभी तो मेरा ये सीरीज क्या था, कन्वर्जेंस था, अभी मेरा सीरीज क्या था, कन्वर्ज कर रहा था लेविनिस टेस्ट के अनुसार, लेकिन जब हम मॉड लगा देंगे तो मेरा सीरीज ये वाला में कन्वर्ट हो जाएगा फर्स्ट वाले पार्ट में, और फर्स्ट वाला पार्ट किससे डाइवर्जेंट है, according to which theory, P series test theory के अकॉर्डिंग क्या है, फर्स्ट वाला पार्ट डाइवर्जेंट है। मतलब एक स्थिति में आपको क्या लग रहा है, कन्वर्जेंट लग रहा है, एक स्थिति में डाइवर्जेंट लग रहा है, तो ऐसे सीरीज को हम लोग क्या बोलेंगे, Conditional Convergent। ठीक है, जो एक स्थिति में कन्वर्जेंट लगे, एक स्थिति में डाइवर्जेंट लगे, तो वो क्या हो जाए, Conditional Convergent। और जो दोनों स्थिति में सेम रहे, दोनों स्थिति में कन्वर्जेंट या डाइवर्जेंट रहे, सॉरी दोनों स्थिति में कन्वर्जेंट रहे, तो वो क्या कहलाएगा, एब्सोल्यूट Convergence। तो बातें क्लियर हो रही होंगी, आसान बातें हैं, मुझे नहीं लगता कोई डिफिकल्ट बातें हैं। ये रहा थ्योरी वाला पार्ट, Conditional Convergence और एब्सोल्यूट Convergence में difference with the help of example. मुझे उम्मीद है ये समझ में आया होगा, अगर जिनको नहीं समझ में आया प्लीज़ आप लोग कमेंट कीजिएगा। क्लियर है। अब आते हैं थियोरेटिकल पार्ट पर, जो हमारे बुकिश लैंग्वेज में लिखा हुआ है। तो देखो यही बात डेफिनेशन के बारे में है कि अगर आप लोग के पास एक आर्बिट्ररी सीरीज दिया हुआ टर्म जैसा इस टाइप का है, such that this is convergent then it is absolutely convergent। मतलब बोला क्या गया है कि अगर ये सीरीज है, ये सीरीज कन्वर्जेंट है और उसका अगर मॉड लेके प्लस करते हैं, ये भी कन्वर्जेंट है, तो दोनों अगर कन्वर्जेंट है तो मेरा क्या हो जाएगा, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस, ठीक है। अगर sigma mod of U N, मतलब अगर मॉड ऑफ इस सीरीज लेते हैं, अगर वो डाइवर्जेंट हो जाता है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग क्या कहेंगे, कुछ नहीं कहेंगे। अगर मेरा ये डाइवर्जेंट हो जाता है और ये वाला पार्ट जो मेरा पहला वाला पार्ट था वो क्या होता है, कन्वर्जेंट हो जाता है, तो इसको कहेंगे Conditional Convergent. आप लोग आज इंसानों में जैसे देख सकते हो, जैसे कोई कुछ बुरी स्थिति में, बुरी स्थिति में वैसा ही रहता है, सीरियस रहता है, और अच्छी स्थिति में भी सीरियस रहता है, या कोई बुरी स्थिति में हैप्पी रहता है, या जैसा कि अच्छी स्थिति में भी हैप्पी रहता है, ठीक है। इंसानों में वैसा आप लोग पास देख सकते हो Conditional और एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस का एग्जाम्पल। क्लियर है? तो हो सकता है एग्जाम्पल थोड़ा सा आप लोग को और लगा होगा, तो उसके लिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक। तो चलो बढ़ते हैं हम लोग क्या इसके क्वेश्चन पर और इसको सॉल्यूशन कैसे होगा वो हम लोग देखते हैं, ठीक है। पहले ही दस मिनट बीत चुके हैं, तो जिनको कुछ नहीं पता थियोरी के बारे में तो प्लीज़ ये थियोरी प्लीज़ पढ़ लीजिएगा, एग्जाम्पल ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। एग्जाम्पल से बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी आप लोगों को। तो बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो एक इंस्टांस ये भी है, देखो यहाँ पर भी लिखा हुआ है ये वाला part, an absolute convergence series necessarily convergent but not conversely, ठीक है, उल्टा नहीं हो सकता है कि इफ सिग्मा एब्सोल्युटली कन्वर्जेंस, तो इसका उल्टा पार्ट नहीं पॉसिबल है, कन्वर्स नहीं पॉसिबल है, ठीक। कि अगर ये एक सीरीज कन्वर्ज एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है, दोनों क्या होगा, कन्वर्जेंस होगा, ऐसा कन्वर्जेंस नहीं है, ठीक। Which is known to be convergent. देखो यहाँ पर थ्योरी लिखा हुआ है, आप लोग खुद यहाँ पढ़ सकते हो, समझ में आ रहा होगा बात, ठीक। As the series sigma un is positive term, the test already established that the positive term can be applied to examine sigma un for its absolute option. For example, for instance, ratio test restarted इतना। और एक बात यहाँ पर क्या है कि अभी तक आप लोगों ने जो भी पढ़ा है, ठीक है, सबका एप्लीकेशन होगा। जैसे कि रेशियो टेस्ट के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है, रेशियो टेस्ट, कंपैरिजन टेस्ट, ठीक है, लिमिट कंपैरिजन टेस्ट, रूट टेस्ट, ये सभी टेस्ट का आप लोग क्या पढ़ना पड़ेगा, आप यूज करना पड़ेगा आपको एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस को प्रूफ करने में, ठीक है। अब कौन कहाँ लगेगा ये आपके इंटेलिजेंस के ऊपर डिपेंड है और आपके प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड है। मतलब समझना पड़ेगा कि कौन कहाँ लगेगा, रूट टेस्ट कहाँ लगेगा, फिर रेशियो टेस्ट कहाँ लगेगा, कंपेरिजन टेस्ट कहाँ लगेगा, इन चीज़ों को बहुत ही बारीकी से समझना होगा, तभी आप अच्छे से सभी क्वेश्चनों को डील कर पाओगे। किसी भी टाइप का क्वेश्चन आएगा। ये चैप्टर एंड होते होते मतलब लगभग आपको सभी टेस्ट का यूज करना आपको आ जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं क्लास में एक वीडियो बना दूंगा जिसमें क्या आपको सभी टेस्ट का सार, सभी टेस्ट का जो रिजल्ट है वो सब पता चल जाए और एक एग्जाम्पल जो आप उससे अच्छे से रिलेट कर पाएँ। क्लियर है?
तो एब्सोल्यूट और Conditional Convergence में किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलो बढ़ते हैं आगे और क्वेश्चन नंबर वन के वन पार्ट को सॉल्व करते हैं। ये रहा क्वेश्चन। तो आप लोग बताओ मुझे कि ये कन्वर्जेंट एब्सोल्यूट होगा या Conditional कन्वर्जेंट होगा। तो मैंने देखो स्टेप बताया है क्या करना है, मॉड लेके बनाना है, ठीक। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक स्टेप फॉलो करते हैं। कौन सा स्टेप, कि सबसे पहला बात क्या है, जो हम जनरल, जनरल अप्रोच लेके चलते हैं कि minus one to the power n plus one में जनरल अप्रोच क्या होता है, लेबनीज वाला, ठीक। क्योंकि आगे वाला टर्म क्या है, पिछले वाले टर्म से क्या है, कम होता है, U one less than U two, तो ये घटते जाता है, तो ये फर्स्ट टर्म का कंडीशन क्या है, कंप्लीट होता है। Similarly limit n tends to infinity one by under root n का अगर हम लोग वैल्यू बैठाते हैं तो क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाता है। तो ये क्या सही बात है ना, ये दोनों बात क्या है, सही है, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। समझ में तो आ रहा है कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट हमारे क्या हो रहा है, प्रूफ हो रहा है, जीरो के बराबर हो रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, एक टाइप से क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। अब हमको इसको प्रूफ करना है Conditional कन्वर्जेंट है या एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट है। तो उसका एक लिटमस टेस्ट है, या जो बोले लिटमस टेस्ट है, या एक टेस्ट बोलेंगे, मतलब फिर हम सिर्फ क्या करेंगे, नलीफाई कर देंगे। जैसे minus one to the power one plus n है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, उड़ा देंगे। किसको उड़ा देंगे sir, minus one to the power n को, क्योंकि हम लोग क्या करेंगे, मॉड ले लेंगे। तो मॉड लेंगे तो वहाँ नेगेटिव क्वान्टिटी एग्जिस्ट करेगा नहीं, तो हो जाएगा क्या, one by under root n, ठीक। अब हम ब-, आप लोग बताइए कि हम कौन सा टेस्ट यूज करें जिससे ये डाइवर्जेंट प्रूफ हो जाए या कन्वर्जेंट प्रूफ हो जाए, ठीक। मुझे तो यहाँ लग रहा है हम लोग पी सीरीज टेस्ट यूज करें। वो क्यों सर, क्योंकि one by n to the power one by two जो है ये किसके तरह लग रहा है, one by n to the power p के तरह लग रहा है। अगर पी का वैल्यू लेस देन वन है या इक्वल टू वन है तो सीरीज क्या करता है, डाइवर्ज करता है या कन्वर्ज करता है। ये बात मुझे आप लोग बताइए। दो सेकंड पाँच सेकंड का टाइम देते हैं, आप लोग बताइए प्रीमियर में कि सीरीज कन्वर्ज करेगा या डाइवर्ज करेगा according to P series test. तो सीरीज क्या करेगा, कन्वर्ज कर जाएगा। बेसिकली आप लोग को पता ही हो कन्वर्ज क्यों करेगा, नहीं गलत बात है, कन्वर्ज तो नहीं करेगा। क्यों कन्वर्ज नहीं करेगा आप लोग बताइए मुझे, प्रीमियर चल ही रहा है, बताइए प्लीज़ कन्वर्ज क्यों नहीं करेगा। क्योंकि यहाँ जो अगर पी सीरीज टेस्ट में पी की जो वैल्यू है वो किससे कम है, वन से कम है। वन बाई टू जो है लेस देन वन है, इसलिए सीरीज क्या करेगा, कन्वर्ज नहीं करेगा, करेगा क्या, डाइवर्ज। क्लियर है।
तो मैंने क्या बताया था Conditional कन्वर्जेंट में कि अगर सीरीज, ठीक है, सिंपल जो सीरीज दिया वो पहले अगर डाइवर्ज करता है, सॉरी कन्वर्ज करता है, फिर अगर डाइवर्ज करता है, ठीक है, मॉड ऑफ यू एन अगर डाइवर्ज करता है तो क्या हो जाएगा वो Conditional कन्वर्जेंट। अगर आप मॉड ऑफ यू एन और जो सीरीज दिया हुआ है सिग्मा ऑफ यू एन वो दोनों अगर कन्वर्ज होता है तो क्या होगा, Absolute Convergence. तो क्लियर होंगी बातें। और ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो चलो इसका सॉल्यूशन बच्चे अच्छे तरीक़ा से क्या करते हैं देख लेते हैं। ये रहा गिवन सीरीज आपका, ये रहा उसका एनथ टर्म, ये रहा उसका प्रूफ कि कैसे आया यहाँ पर, और हम क्या कर दिए उसका सेकेंड स्टेप लगा दिए, ठीक है। सेकेंड स्टेप क्या था, अल्टरनेटिंग सीरीज का सेकेंड स्टेप ये वाला पार्ट था, ये वाला पार्ट जो आप देख रहे हो यहाँ पर, और फर्स्ट पार्ट क्या था, ये वाला पार्ट जो भी आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। क्लियर है। तो हम लोग क्या मिला, limit n tends to infinity u n zero के बराबर होगा, ये बात भी हम लोग क्या आ रहा है समझ में आ रहा है। तो now checking for absolute convergence, पहला काम क्या हुआ, मेरी सीरीज कन्वर्जेंट है, ठीक है। ये सीरीज क्या हुआ मेरा, एक टाइप से कन्वर्जेंट है, मतलब सिग्मा जो यू एन है, जैसा कि आपको थियोरी में पता चला होगा कि सिग्मा यू एन क्या है, कन्वर्जेंट है। अब हम क्या करेंगे, sigma mod of u n निकालेंगे, ठीक है। आप sigma mod of u n निकालेंगे तो उसमें क्या होता है वो भी हम लोग क्या करते हैं अच्छे से देखते हैं। तो मॉड ऑफ यू एन क्या, ये वाला टर्म हो जाएगा आपका, ठीक है। मॉड ऑफ यू एन क्या हो जाएगा, ये वाला टर्म हो जाएगा। Absolute Convergence चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पी सीरीज टेस्ट का उपयोग करेंगे। तो हम लोग को पी लेस देन वन है तो मॉड ऑफ यू एन क्या हो जाएगा, सिग्मा मॉड ऑफ यू एन क्या हो जाएगा, इज डाइवर्जेंट, ये डाइवर्जेंट के बराबर हो जाएगा। इसमें कोई डाउट है? ये तो आसान चीज़ें हैं, ये तो समझ में आ ही रही होगी। क्लियर है। तो हमारा एक पार्ट क्या हुआ, कन्वर्ज हुआ, एक पार्ट हुआ डाइवर्ज, तो इससे हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसको हम कंडीशनली कन्वर्जेंट कंडीशन बोल सकते हैं। सो इट इज़ कंडीशनली क्या होगा, कन्वर्जेंट, मतलब एक पार्ट में कन्वर्जेंट है, एक पार्ट में कन्वर्जेंट नहीं है। क्लियर है बातें? अगर इसमें कोई दिक्कत आए तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। अब ये वाला पार्ट है, सिमिलरली वही काम करते हैं, एनथ टर्म लिखते हैं। सिंपल, सबसे पहले क्या है, देखो सबसे पहला काम क्या है, ये वाला, ये है ऑल्टरनेशन का साइन। अगर ये वाला आपको पता चले तो प्लीज़ आप लोग ऑल्टरनेटिव सीरीज को ज़रूर आप लोग प्रीफर कीजिए, ठीक है। ऑल्टरनेटिंग सीरीज से ही रिलेटेड ये सब टर्म्स रहते हैं। तो ऑल्टरनेटिंग सीरीज को रिफर करते हुए हम लोग दो कंडीशन फॉलो करते हैं, आगे पीछे वाला। तो हम लोग जानते हैं कि इसका क्या हो जाएगा, जो टर्म होगा वो लेस देन जीरो होगा, ठीक है। U n minus u n minus one क्या हो जाएगा, लेस देन जीरो होगा फॉर एन ग्रेटर देन वन। ये आप लोग खुद सॉल्व कीजिएगा, और नहीं तो 9.7 में सॉल्व किया होगा ये सब, ठीक। तो ये वाला पार्ट हो गया आपका। फिर लिमिट लगाते हैं, तो लिमिट लगाने के बाद क्या वैल्यू आता है हमारे पास, जीरो आता है। तो मुझे लगता है ये सब पार्ट में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ क्या कीजिएगा आप लोग, ये लिमिट को आप लोग यहाँ सब्सटीट्यूट कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ सब्सटीट्यूट कर लीजिएगा, फिर एन का वैल्यू इन्फिनिटी बैठा दीजिएगा, फिर देखिएगा कि आपको दिक्कत आ रही है नहीं आ रही है, ठीक। मुझे नहीं लगता इस सब पार्ट में आपको दिक्कत आएगी, आप लोग आसानी से इसको सॉल्व कर लोगे। अब क्या करते हैं, चेक करते हैं Absolute Convergence के लिए। तब हम लोग कौन सा टेस्ट लाएंगे बताइए आप लोग।
यहाँ देखिए कौन सा टेस्ट लगाएंगे आप लोग, हम लोग। देखो यही चीज़ है Conditional Convergent. एक मिनट रुकना। देखो ये वाला पार्ट तो आपको कन्वर्जेंट निकल गया, लेकिन एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस आपको फाइंड करने के लिए सबसे पहले क्या काम करना पड़ेगा, आपको जो आपके पास सीरीज निकलेगा मॉड ऑफ यू एन, ठीक है, मॉड ऑफ यू एन जो निकलेगा उसको सबसे पहले लिख लिया जाए, बहुत अच्छी बात है, n by n square plus one. आपको लग नहीं रहा कि 9.3 या 9.4 में हम लोगों ने जो कंपेरिजन टेस्ट पढ़ा था उसका यूज आ रहा है यहाँ पर? हाँ बिल्कुल ज़रूर यहाँ यूज आएगा। तो यू एन का वैल्यू अगर ये है तो हम वी एन क्या लिख सकते हैं, उसका मुँह माया को फ्री करके n by n square plus one, ठीक है, एन स्क्वायर प्लस वन नहीं लिख के एन स्क्वायर वाला एन स्क्वायर ही सिर्फ लिखेंगे, क्योंकि प्लस वन क्या है उसका मोह माया है, तो मोह माया से उसको मुक्त कर दिए अब हम। तो मोह माया से मुक्त करने के बाद हमारे पास मिलता क्या है, वी एन के वैल्यू वन बाई एन। अब वन बाई एन फिर वही चीज़ आ गए, क्या वही चीज़ जो मैंने एग्जाम्पल लिया था कि वन बाई एन क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है डाइवर्जेंट होता है अकॉर्डिंग टू पी सीरीज, बताइए आप लोग ये क्या होता है, डाइवर्जेंट होता है अकॉर्डिंग टू पी सीरीज, क्योंकि पी की वैल्यू क्या है यहाँ पर लेस देन वन है। क्लियर है बात। तो सिमिलरली हम लोग क्या बोल सकते हैं कि वी एन डाइवर्जेंट है, इसलिए क्या हो जाएगा यू एन भी डाइवर्जेंट हो जाएगा। इसका स्टेटमेंट है कंपेरिजन टेस्ट में। तो प्लीज़ अगर जिनको इसके बारे में नहीं पता है तो प्लीज़ 9.3 9.4 के वीडियो अच्छे से जाके समझ ले और देख ले, ठीक है। थियोरी अच्छे से पढ़ेंगे तभी हर क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो पाएगा। तो बातें क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ वी एन क्या है, कन्वर्ट डाइवर्जेंट है, तो इस डाइवर्जेंट है तो इसलिए क्या होगा, यू एन भी डाइवर्जेंट होगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि मॉड ऑफ यू एन जो होगा ये भी क्या होगा, डाइवर्जेंट होगा। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं है, डाइवर्जेंट होगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, Conditionally Convergent. सर ये क्यों भला, क्योंकि हमारा जो यू एन था वो क्या था, कन्वर्जेंट था, और मॉड ऑफ यू एन क्या है, डाइवर्जेंट है। तो अकॉर्डिंग टू थ्योरी ये क्या हो जाएगा, Conditionally Convergent. क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात है क्या, नहीं है। ये रहा क्या, Conditionally Convergent. तो प्लीज़ आप लोग थ्योरी थोड़ा लिख लीजिए, क्योंकि इसमें अटैच नहीं है वो वाला पार्ट जिसमें आपको लिखा हुआ यू एन और वी एन वाला पार्ट। तो प्लीज़ आप लोग कंपेरिजन टेस्ट लगा के उसको सॉल्व कर लेना। क्लियर है। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर, और क्वेश्चन नंबर वन का क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। फिर से यही वाला पार्ट देखो, ये वाला पार्ट के बारे में बोल रहा हूँ कि n to the power one minus one to the power n plus one, तो वही वाला पार्ट आया फिर से। फिर क्या करना है, सबसे पहले लेबनी सीरीज के टेस्ट लगाना है, ठीक है, ऑल्टरनेटिव सीरीज का टेस्ट लगाना है। उसमें अगर उसमें अगर कन्वर्जेंट हो गया तो फिर क्या करना है, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस का चेक करना है।
तो ये रहा पार्ट, देखो ये सब पार्टें आ रही हैं। और सिंपली देखो सबसे बड़ा बात, अगर आपको ये वाला पार्ट नहीं आ रहा है, ठीक है, ये वाला पार्ट नहीं आ रहा है, तो सिंपली आप लोग नंबर लेके आप लोग क्लिक कर लेना, ठीक है। नंबर जैसे क्या हुआ, जैसे यहाँ वन लोगे तो one plus one by two into one square, तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, क्लियर है। सिमिलरली आप वन के बाद टू ले लेना, थ्री ले लेना, इस टाइप से करके आप लोग सॉल्व कर लेना। अगर ये वाला पार्ट आपसे नहीं हो रहा हो तब कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी वहाँ पर। अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग लिमिट एन टेंड्स टू इन्फिनिटी बैठाते हैं और ये वाला पार्ट से ऐसे निकाल के ये वाला पार्ट हमारा निकल जाता है, ठीक। यहाँ सब में लिमिट छुटा हुआ तो यहाँ आप लोग लिमिट ऐड करोगे, यहाँ आप लोग लिमिट ऐड करोगे, ठीक है। ये आप लोगों का काम है, ठीक। कुछ कुछ चीज़ें छूट जाती हैं तो वो आप लोग काम है कि खुद आप लोग इसको क्या करो, ठीक करो। यहाँ भी लिमिट पुट करना है यहाँ पर बगल में, और यहाँ भी लिमिट पुट करना है, ठीक। एन स्क्वायर से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे तो वन बाई एन बचेगा, और एन स्क्वायर को डिवाइड करते तो क्या बचेगा, ये वाला पार्ट बचेगा हमारे पास, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत किसी को, कोई डाउट तो प्लीज़ आप लोग क्या कीजिएगा, बता दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ अगर एन इक्वल टू इन्फिनिटी बैठाते हैं तो हमारे पास वैल्यू क्या निकलता है, जीरो। तो मतलब एक पार्ट से क्या हो गया, कन्वर्जेंट हो गया। लेकिन अब हम हमारे पास क्या आता है, लिटमस टेस्ट की बारी, मतलब एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस की बारी। क्या वो दुख और सुख में से हमेशा हंसते रहता है, सैड रहता है, या कभी दुख में हंसी, दुख में सीरियस और सुख में हंसी रहता है, ये लिया होता है इसका लिटमस टेस्ट। चलो इसका लिटमस टेस्ट करते हैं और आंसर निकालते हैं। तो लिटमस टेस्ट की बारी आ गई। तो ये रहा यू एन और बी एन वाला पार्ट। जैसा कि मैंने पहले भी समझाया हुआ है कि यू एन और बी एन करने के लिए क्या करना है, मोह माया से मुक्त कर दीजिए, बात खत्म। तो यहाँ पर आप लोग एक चीज़ और ऐड कर सकते हो, क्या, यहाँ टू ऐड कर सकते हो, टू ऐड कर सकते हो, ऐड करना ही होगा, ठीक है, वन बाई टू एन। तो वन बाई टू को अगर आप लोग बाहर भी रखोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि वन बाई एन क्या है, डाइवर्जेंट है, तो इसीलिए वन बाई टू एन भी क्या हो जाएगा, डाइवर्जेंट। तो सिमिलरली क्या होगा यहाँ हमारे पास, सिमिलरली हमारे पास जो होगा बी एन क्या होगा, डाइवर्जेंट के बराबर होगा, तो यू एन भी क्या हो जाएगा उसका, डाइवर्जेंट होगा according to comparison test. Divergent दोनों हो गया तो क्या हो जाएगा, हमारे एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस का टेस्ट क्या हो गया, फेल हो गया, मतलब वो भी क्या हो गया, डाइवर्ज कर गया। तो हमारे पास सीरीज क्या हो गया, कंडीशनली कन्वर्जेंट। बातें क्लियर है, ठीक। तो हमारे पास पूछा गया क्वेश्चन क्या है कि Conditional Convergent के लिए आप लोग क्या कीजिए, चेक कीजिए। तो हमारे पास सब Conditional Convergent हो गया वन से लेकर थ्री तक, तो मतलब क्या हो गया, तीनों वन से लेकर थ्री तक Conditional Convergent है, तो तीनों में क्या हो जाएगा, यस, वो all the three series are conditional convergent. Clear बात। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू को, टू पर, ठीक है, और उसका क्या करते हैं, एंड करते हैं।
टू पर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पर, उसका क्या करते हैं, एंड करते हैं। क्लियर है? सबसे पहले आप मुझे इसका एनथ टर्म लिख के दिखाओ, अपने कॉपी में लिखो, क्योंकि अपने आप से ऑनेस्टी बहुत ज़रूरी है। अगर ये सब नहीं आएगा तो आगे आपको बहुत दिक्कत होने वाली है, ठीक है। तो ये सब प्लीज़ आप लोग सीखना चाहिए। एनथ टर्म आप इसका लिख के दिखाइए मुझे, मैं तो बताऊंगा ही, लेकिन आप लोग प्लीज़ वीडियो पॉज कीजिए, एनथ टर्म लिख लीजिए। तो वीडियो पॉज करके एनथ टर्म लिख लिया होगा आप लोगों ने, आप लोग बहुत अच्छे बच्चे हो। तो यहाँ पर देखो एनथ टर्म इसका लिखने के लिए क्या करना है, देखो सबसे पहले ऑब्जर्वेशन, ओनली ऑब्जर्वेशन क्या है, यहाँ वन था, साइन के पावर में वन था, साइन का मल्टीपल में वन था, एक्स के मल्टीपल में एक्स का कोएफिशिएंट टू थ्री फोर मतलब एन तक जाएगा, फिर one cube two cube three cube मतलब एन क्यूब तक ये जाएगा। ये प्लस माइनस ऑल्ट्रेशन में है तो minus one to the power n plus one कर सकते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे पहले लिखेंगे एनथ टर्म, तो ये तो लिख लिया यू एन का वैल्यू, लेकिन यहाँ पर हम लोग एक छूट छूट गया, क्या छूट गया यहाँ हम लोग के पास छूटा क्या, minus one to the power n plus one. Clear है? बोला समझ में आ रहा है कि नहीं बात? सॉरी एन होगा, एन प्लस वन नहीं होगा, एन प्लस वन होगा कि एन प्लस वन नहीं होगा, बताइए क्या होगा। यहाँ एन प्लस वन होगा या एन होगा सर बताइए। अगर हम एन का वैल्यू यहाँ वन रखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, वन प्लस वन तो स्क्वायर हो जाएगा, तो माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, प्लस वन, मतलब एन प्लस वन होगा ही। ये क्या होगा, इसमें इंक्लूडेड होगा। ये बात हमेशा आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग टेलर सीरीज के अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं, साइन एक्स का एक्सपेंशन जानते हैं हम लोग, तो उसी के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, साइन एक्स का एक्सपेंशन इसमें लिख देंगे। क्लियर है? ये रहा इसका साइन एक्स का एक्सपेंशन, ठीक। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं है। ये रखा हमने साइन एक्स का एक्सपेंशन लिख दिया, और हम कब क्या करेंगे, इसमें हम वी एन का क्या कर देंगे, फॉर्मूला लगा देंगे। मतलब सर यहाँ आप लोग करना क्या चाहते हैं, यहाँ हम लोग करना ये चाहते हैं कि तो यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या सबसे पहले, ठीक है, आपको तो वो वाला टेस्ट समझ में आया कंपेरिजन टेस्ट वाला, लेकिन सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें लिमिट कंपेरिजन टेस्ट तो नहीं लगा सकते हैं, लगाएंगे क्या हम लोग इसमें लेबनिज टेस्ट या अल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट। तो हम लोग बैठाएंगे क्या, लिमिट, कहाँ गया जी pen, limit n tends to infinity U n, sorry U n नहीं, यू एन हो जाएगा, यू एन प्लस वन नहीं होगा, तो यू एन बैठेंगे तो हुआ क्या यहाँ पर एक्चुअली, तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, limit n tends to infinity sine n x by n cube. अगर हम लोग यहाँ पर इसका वैल्यू बैठाते हैं, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, इसका वैल्यू बैठाते हैं, इनका वैल्यू इन्फिनिटी, तो क्या हो जाएगा इसका वैल्यू, बताओ आप लोग मुझे।
अगर आप लोग साइन की कुछ वैल्यू देखते हो, जैसे देखो अगर साइन एन एक्स, ठीक है, एन का वैल्यू इन्फिनिटी बैठाएंगे तो क्या आ जाएगा, साइन इन्फिनिटी। हम लोग जानते हैं कि साइन का जो रेंज है, मतलब साइन की जो वैल्यू निकलेगी वो किसमें, माइनस वन से प्लस वन के बीच में निकलेगी। इसमें कोई शक वाली बात है नहीं है। और हम लोग उसको अगर इन्फिनिटी से डिवाइड कर देते हैं तो क्या उसका वैल्यू आएगा, जीरो के बराबर आएगा? मुझे बताइए आप लोग। हाँ आएगा, क्यों नहीं आएगा जीरो के बराबर? क्योंकि ये जो वैल्यू जनरेट करेगा ये क्या होगा, माइनस वन टू प्लस वन के बीच में होगा। अगर हम उसको इन्फिनिटी से डिवाइड करते हैं तो वो क्या आएगा, जीरो के बराबर। तो बातें क्लियर है। तो यहाँ इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, इसका वैल्यू आ जाएगा जीरो के बराबर। और इसका जो हर टर्म जो है, इसके आगे जो टर्म सब है ये क्या है, हमेशा एक से कम है। तो ये क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा फर्स्ट वाला पार्ट। अगर हम ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट लगाते हैं तो ये फर्स्ट वाला पार्ट क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। इसमें कोई डाउट है किसी को? नहीं होना चाहिए। अब आते हैं सेकंड वाले पार्ट में कि सेकंड वाले पार्ट को हम लोग कैसे डील करेंगे, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस वाला पार्ट को, ठीक है। तो इसको हम इरेज कर देते हैं बाकी सबको। प्लीज़ इसका थोड़ा सा पीछे जाके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इसको हम इरेज कर देते हैं, ठीक। अब आता है यहाँ पर हमारे पास कन्वर्जेंट वाला पार्ट, जो सेकंड पार्ट एब्सोल्यूट कन्वर्जेंट वाला पार्ट, ठीक। तो यू एन वाला पार्ट ये था। अब वी एन क्या लिख सकते हैं हम लोग, साइन एक्स को क्या कर सकते हैं हम एक्सपेंड करते हैं, तो x minus n square x to the x cube by three factorial. ये आप क्या कर सकते हो, इसमें देख सकते हो, किसमें देखोगे, ये आप देख सकते हो साइन एक्स का टेलर सीरीज एक्सपेंशन में, गूगल में जाके आप लोग आसानी से देख सकते हो। और यहाँ से मैंने क्या किया है, एन कॉमन ले लिया है। यहाँ पर एन कॉमन ले क्या बचेगा, यहाँ एन कट जाएगा, यहाँ से ये बचेगा एन स्क्वायर, तो बचेगा वन बाई एन स्क्वायर, क्योंकि वी एन को हमने क्या किया है, मोह माया से फ्री कर दिया, प्लस माइनस और मल्टीप्लिकेशन क्या कर दिया, फ्री कर दिया, तो बचेगा क्या हमारे पास one by n square. Clear है। अब one by n square according to P C test क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है। तो अगर कंपेरिजन टेस्ट फिर लगाएं तो अगर वी एन कन्वर्जेंट है तो यू एन भी क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो सिमिलरली क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट हमारे पास कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो मतलब हमारे पास दोनों हाथ में क्या मिले, कन्वर्जेंट, दोनों पार्ट में क्या मिले, कन्वर्जेंट। ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट से भी कन्वर्जेंट और कंपैरिजन टेस्ट से भी क्या मिला हमें, कन्वर्जेंस मिला। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये सीरीज क्या है, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट। तो क्या इसमें कोई डाउट था आप लोगों को? और कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप लोग क्या कीजिएगा, टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं ज्वाइन करके, और कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली ही। तो चलो इस वीडियो का एंड यहीं करते हैं, बहुत लंबा वीडियो हो गया तीस मिनट का। तो आगे आने वाले वीडियो में आगे आने वाले क्वेश्चंस करेंगे, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।